BABA KA AASHIRWAD SPM channel पर आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं हमें रोहतक हरियाणा से, और रविवार को दरबार लगता है मेहंदीपुर बालाजी के नाम से। मेहंदीपुर बालाजी राजस्थान में बाल रूप में स्थापित हैं। वहाँ पर भूत प्रेत की बाधा, जितनी भी नेगेटिविटी होती है, चाहे किसी के शरीर में हो, चाहे किसी के ऊपर तंत्र कराया हो, चाहे किसी के घर में हो, मेहंदीपुर बालाजी उसको दूर करते हैं। हनुमान जी के बहुत स्थानों पर अलग-अलग मंदिर हैं जो अलग-अलग कार्यों के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध भी हैं, जिनमें मेहंदीपुर बालाजी का नाम भी आता है, जिन पर लोग जाते हैं अपने घर में हुए तंत्र को काटने के लिए या किसी के शरीर पर हुआ तंत्र। मेहंदीपुर बालाजी की सबसे अच्छी बात है कि वहाँ से आपको, अगर आप हनुमान जी की आराधना करते हैं तो वो अपना एक दूत महाराज देते हैं, ताकि आप उसके द्वारा कोई जन कल्याण करना चाहें या अपने ही घर की नेगेटिविटी को दूर करके आगे कोई भी समस्या आप पर ना आए। बहुत सारे हनुमान जी की जो भक्ति करते हैं उनके मन में भी बहुत सारे विचार रहते हैं कि क्या सिर्फ हनुमान जी की आराधना से भी हमें दूत मिलते हैं, या, अ, हम हनुमान जी के मेहंदीपुर बालाजी का रूप ही अगर हम पूजेंगे तब हमें, अ, मिलेंगे। ऐसा नहीं, आप हनुमान जी के सिंपल रूप हो, चाहे पंचमुखी रूप हो, चाहे सालासर बालाजी हो, चाहे मेहंदीपुर बालाजी हो, और अलग-अलग स्थानों पर जो बालाजी महाराज विराजमान हैं, कोई भी रूप हो, अगर आप सच्ची मन से साधना करते हैं, पूजा पाठ करते हैं और आपके घर में कोई नेगेटिविटी होती है तो उस नेगेटिविटी को दूर करते हैं हनुमान जी। और अगर आपके ही घर में कोई आत्मा है या आपका ही कोई पितर है, उसको वो शुद्ध करके अपना आशीर्वाद प्रदान करके उसको दूत बना देते हैं या स्वयं भी दूत महाराज प्रदान कर देते हैं। तो ये जो आकृति है, इस आकृति जिन्होंने भेजी है उन्होंने मेरे से बार-बार प्रश्न एक किया है कि, अ, वो जब पूजा करते हैं, जो ये आप देख रहे हैं छोटी से वाइट चीज़ें दिखाई दे रही हैं, ये वाइट प्रकाश उनको बार-बार दिखाई देता है, अलग-अलग रूप में दिखाई देता है, चाहे वो, अ, वीडियो बनाने के लिए, चाहे वो, अ, अंधेरा कर दें या उजाला कर दें, खिड़की बंद कर दें, फिर भी उनको ये दर्शन होता है। तो उनके मन में बहुत सारी शंकाएं रहती हैं, वो बार-बार हमसे पूछते हैं कि ये क्या है, चमत्कार है। मैंने आपको पहले बताया, जब आपके घर में कोई शक्ति प्रदान करते हैं तो वो शक्ति आपके पास आकर बैठ जाती है जब आप पूजा करते हो, क्योंकि वो पूजा उसको भी ग्रहण करनी होती है। तो कईयों को वो आ, किसी किसी रूप में दिखाई देते हैं, चमत्कार के रूप में, जैसे प्रकाश के रूप में, और जिनकी दिव्य दृष्टि खुल गई है तो उनको लगता है कि जैसे कोई हनुमान जी का रूप लेकर उनके पास बैठा है। क्योंकि जो भी दूत महाराज हमें मिलते हैं वो क्या तो बिल्कुल सफ़ेद दिखाई देते हैं या हनुमान जी के ही रूप में दिखाई देते हैं, क्योंकि वो हनुमान जी का ही सेवक होते हैं तो वो अपने आप को हनुमान जी का रूप बना लेते हैं। उनके लिए हनुमान जी के अलावा कुछ भी नहीं है इस दुनिया में, इसलिए वो अपने आप को हनुमान जी का रूप दिखाते हैं, जिसको देखकर आपको पता चलता है कि हाँ, हमारे पास कोई पावर है, शक्ति है और वो विराजमान है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें, बातें हैं जो रहस्य है, जो धीरे धीरे समझ में आता है। इसलिए ये बातें मैं शुरू में कभी किसी को बताती भी नहीं हूँ, धीरे धीरे ही बताने की कोशिश करती हूँ। क्योंकि देखो, अगर मैं किसी को कोई अनुभव शुरू नहीं हुआ है और उसको मैं ये कह दूँ कि आपको ये अनुभव शुरू हो जाएगा, आप ये साधना कर लो, आप ऐसा कर लो, और कई बार वो अनुभव शुरू होने में बहुत टाइम लग जाता है, तो बहुत सारे लोगों की श्रद्धा इतने टूट जाती है या उनके मन में शंका आ जाती है, और जहाँ पर शंका आ जाती है वहाँ पर काम बिगड़ जाता है। इसलिए मेरी भी ये कोशिश रहती है कि मैं कोई भी बड़ा चढ़ाकर बात ना कहकर उन्हें श्रद्धा से जोड़ूं और फिर वो जो अनुभव हो उनको मैं एक्सप्लेन करूं, जैसे आप स्वयं हनुमान जी के दूत महाराज को देख रहे हैं। तो ये ऐसे आभा के रूप में, जैसे कई बार फिल्मों में दिखाते हैं कि ज्योति के रूप में होते हैं, तो ऐसे ये आपको दिखाई दे रहे हैं। तो ये इनके लिए बहुत अच्छी बात है कि इन पर ये आशीर्वाद बन रहा है। और मैंने तो इनको ये बात पहले संकेत, देखो अगर मेरे से कोई पूछा निकलवाता है या भविष्यवाणी करवाता है तो मैं संकेत में ही सब कुछ बताने की कोशिश करती हूँ कि हाँ, आपको दूत महाराज मिल रहा है, शक्तियाँ आ चुकी हैं और वो आपको अब संकेत देगा। पर मैं पूर्ण रूप से उसको एक्सप्लेन नहीं करती हूँ, उसका कारण क्योंकि हर चरण में अलग-अलग अनुभव होंगे और कईयों के अनुभव आगे पीछे हो जाते हैं या कईयों के अनुभव अलग हो जाते हैं। अब मेरे को जो अनुभव हुए हैं या जितने भी मैं बच्चों को सिखा रही हूँ या नेगेटिविटी दूर कर रही हूँ, बहुत सारे लोगों के अनुभव थोड़े-थोड़े अलग हैं। अब आपका क्या अनुभव होगा ये देखना और समझना मेरा काम है। धीरे-धीरे उस चीज़ को आगे बढ़ाना, आपको कुछ सिखाना, ये बहुत कोशिश हमारी रहती है। क्योंकि बहुत सारे लोग क्या हैं कि अपने शिष्यों को कुछ बताते नहीं हैं क्योंकि उनके पास टाइम नहीं होता है। पर हम ऐसा नहीं करते हैं, हम कोशिश करते हैं, पर हम थोड़ा सा उनको उसी बात तक बताते हैं जो उनको समझ में आ जाए। क्योंकि कई बार हम अगर अभी से मैं इनको पूरी रामायण सुनाना शुरू कर दूंगी कि आपके साथ ये होगा, ये होगा, ये होगा, तो इनको लगेगा कि नहीं ये मिथ्या बोल रहे हैं, ऐसा नहीं होगा। जब धीरे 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 इनके साथ ऐसा होने लग जाएगा तब ये समझ जाएंगे कि हाँ ऐसा भी होता है। क्योंकि कहने में और करने में बहुत फ़र्क होता है। और जैसे अनुभव इनको अब हो रहे हैं, अब ये इस बात को मान, स्वयं मानेंगे। और ये देखो कितनी सुंदर आकृति है, और आकृति के साथ साथ जो ये चीज़ें चढ़ाती हैं भगवान उसको भी ग्रहण कर रहे हैं। क्योंकि कई स्थानों पर जो बच्चे फ़ौरन में विराजमान हैं, रहते हैं, वो दीपक में ही काफ़ी चीज़ें डालकर जलाते हैं, क्योंकि वो बार-बार हवन भोग नहीं दे सकते हैं, क्योंकि आप सभी को पता है वहाँ पर सेंसर लगे होते हैं। तो मैं कई उनको यही कहती हूँ कि आप दीपक के अंदर ही इलायची, लौंग, मिश्री, फूल ये सब कुछ डाल लो, गोला डाल लो, उससे आपका भोग भी हो जाएगा, आपका दीपक भी जल जाएगा। क्योंकि मुझे बहुत ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि मेरे पास ऑल इंडिया से लेकर फ़ौरन तक के भी व्यक्ति जुड़े हुए हैं, जिनकी अलग-अलग समस्याएं हैं और अलग-अलग वो बातें बताती हैं। उसके अनुरूप ही मुझे बाबा से, बाबा से आज्ञा लेकर पूछना पड़ता है कि आप मुझे सॉल्यूशन दो, क्योंकि हर किसी की समस्या एक जैसी नहीं है। कई ऐसे हैं जो अपना वहाँ पर रहते हैं फ़ौरन में, तो वो हमें बता देते हैं कि जी हम इस टाइम पर ये कर सकते हैं, हम ये नहीं कर सकते हैं। तो जितने फ़ौरन के होते हैं उनके नाम के अगर उनसे कोई साधना भी कराई जाती है, उनके नाम की हवन भी हम स्वयं करते हैं, क्योंकि वहाँ पर हवन वगैरह करवाना, कुछ और बंदाजी माना, ये सब उनके लिए पॉसिबल नहीं होता है और उनको बहुत महंगा भी पड़ता है वहाँ पर अगर पंडित से हवन वगैरह कराते हैं। यहाँ से हमारे रेट से दो गुना पड़ जाता है, तो हम उनको दरबार से जोड़े रखते हैं और कोशिश करते हैं उनके साथ इस समस्या को दूर करने का। हाँ, अब ये दूसरी आकृति है, ये आकृति किसी और के घर की है, इसलिए मैं कहती हूँ कि हमारी आकृतियाँ दूर दूर से हैं, सबकी अलग-अलग हैं। अब इस बात पर आप विश्वास करें ना करें, इसमें मैं कुछ नहीं कह सकती हूँ। हाँ, जो देखो तो इसमें माता काली के दर्शन हो रहे हैं और ये दर्शन का मतलब कई बार कुछ ऐसी चीज़ें घर में प्रवेश कर जाती हैं जिनको निकालने के लिए माता ऐसा रूप धारण कर लेती हैं, तो डरने वाली कोई बात नहीं है। और इनके घर में शिव माता की, शिव और पार्वती माता का आशीर्वाद दिखाई देता है और ऐसे ही इन पर आशीर्वाद बना रहे। BABA KA AASHIRWAD SPM channel Rohtak Haryana से रविवार को दरबार लगता है ग्यारह से लेकर पाँच बजे तक। बोलो मेहंदीपुर बालाजी की जय हो।
जय बालाजी महाराज की। ये देखो कितना सुंदर भोग ग्रहण कर रहे हैं, कितने सुंदर दर्शन हो रहे हैं। और आप भी हमें अपनी जब वीडियो भेजते हैं अपने मंदिर के दर्शन कराया करो, ताकि लोगों को यकीन हो कि ये अलग-अलग घरों की आकृति है, क्योंकि सबको अलग-अलग रूप दिखाई देते हैं। और ऐसे ही भोग ग्रहण करें। बोलो जय श्री राम।